तो कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। चूँकि आजकल आपके मानसिक तौर पे आपको सशक्त किया जा रहा है, यानी जो क्लासेस हैं विंसर ईयर बुक की, मैं ये नहीं कहता कि आप लोगों को ये नहीं आती होंगी, लेकिन कई छात्र ऐसे हैं जिनके पास किताब नहीं है, कई ऐसे छात्र हैं जिनको डाउट है कि कहाँ से जो क्वेश्चन पूछ देगा। तो ऐसे ही एक टॉपिक है, जैसे दो टॉपिक में मैं आपको करा चुका हूँ। एक टॉपिक इसमें दिया हुआ है बच्चों, आभूषण वाला। अब चूँकि ukpscexam करा रहा है तो आभूषण से भी क्वेश्चन आता ही आता है। आपने अधिकांश एग्जाम में देखा होगा कि वहाँ से क्वेश्चन पिक किए ही किए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए आभूषण वाले में आप, मैं आपको क्या बताऊंगा, इसमें कुछ नहीं, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कुछ भी नहीं कह सकता हूँ। ऋग्वेद में गले के आभूषण को निस्क कहा जाता था, ये जीएस का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो का एक बार पह-, बहुत पहले ukpsc ने ही पूछा था कि ऋग्वैदिक काल में जो निस्क था वो क्या होता था। ये बच्चों एक प्रकार के आभूषण होते थे, यानी ठीक है आभूषण। और ये आभूषण कहाँ पे पहना जाता था? गले में पहना जाता था। इसको याद रखना, इसके ब्रैकेट में लिख देना गले में पहने जाने वाला। इसके अलावा ये क्या दे रखे हैं, वक्ष स्थल के रुक्म और भुजदंड में पहने जाने वाले आभूषण खादी के उल्लेख मिलता है। ये कुछ नहीं पढ़ने। अब हम ये देखेंगे कि हमारे एग्जाम में क्या आएगा यहाँ से, यानी हम पेपर देने जाएं, हमारे पेपर में यहाँ से क्या चीज़ मिलेगी क्या नहीं मिलेगी, वो भी हमारे लिए कहीं ना कहीं क्या हो सकता है, इंपॉर्टेंट हो सकता है, इस समझ के साथ कि हाँ यहाँ से क्वेश्चन इस प्रकार का पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखो सिर के आभूषण गहराई, यानी आप सिर में क्या-क्या आभूषण पहनते हैं, यानी सिर के आभूषण, और अधिकांश छात्रों को ऑलरेडी आते होंगे। अब बताइए मुझे शीश फूल, बताइए। अब शीश फूल नाम से ही लग रहा है, शीश झुकाकर शीश चढ़ाकर, ये कोई कई जगह सुना होगा आपने, शीश मतलब सर, ठीक है। अब ये कोई बताओ, ये कोई याद करने की बात है कि मुझे शीश फूल कहाँ पहना जाता है ये पता करूँ, नाम से ही लग रहा हो तो जो आपको ऐसा लगेगा कि हाँ थोड़ा सा अलग टाइप का है वो। दूसरा मांग टीका, मांग कहाँ पर होती है, ये तो कॉमन सेंस है ना। मांग टीका कहाँ, सरी में तो पहनोगे ना, या सरी में तो वो आभूषण आएगा, इसको लिखने की भी जरूरत नहीं है। सुहाग बिंदी, कोई याद करने की जरूरत है क्या इसको? सुहाग बिंदी, बिंदी कहाँ आती है, सर पे माथे पे ही तो लगाओगे ना। इसके अलावा बांदी, बांदी या बंदी गहराई, यह पुराना जेवर है जो पाजेब की तरह होता है, अब यह अधिक प्रचलन में नहीं है, ठीक है, यानी बहुत ज़्यादा फेमस में नहीं है। एक इसको लिख लो, क्या लिखा है इसने, बंदी, इसने बंदी लिखा है, अगर कई लोगों को कंफ्यूज हो जाएगा, या बांदी। अब ये कह रहा है कि ज़्यादा प्रचलित नहीं है, हाँ ये आपको एक पता होना चाहिए। यानी सिर के आभूषण बाकी जितने भी हैं, मुझे लगता है कि शीश फूल नाम से ही लग रहा, बा-, बांदी एक थोड़ा सा अलग टाइप का आपको लगा होगा, बंदी या बांदी। इसके अलावा मांग टीका है, या अपने आप में मांग टीका है, सुहाग बिंदी पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। दूसरा आता है बच्चों कानों के आभूषण, कान में क्या क्या, अब वो सिर्फ ये क्वेश्चन पूछता है, देखो इनमें से ये आभूषण कहाँ पहना जाता है, या ये वो दे देगा अलग अलग पार्ट के नाम देगा, सिर कान ये वो, और कौन सा गलत है कहेगा, ठीक है। अब बताओ मुरखली या मुरखी मुंदड़ा, ये बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूज, अब अलग अलग इलाके के हैं ना, देखो इसमें प्लेन के बच्चे भी हैं, मैदानी इलाकों के, पहाड़ के भी हैं, गढ़वाल के भी हैं, कुमाऊं के भी हैं, वहाँ पे माइंड काम नहीं कर पाता। एक इसको याद रखना है, ठीक है। कान में पहना जाने वाला एक मुरखली है, थोड़ा अलग नाम है, इसी को मुरखिया मुंदड़ा भी बोलते हैं, ठीक है, मुरखिया मुंदड़ा, मुंदड़ा भी इसी को बोला जाता है। एक आपको ये ध्यान में रखना है। इसके अलावा बाली, बाली तो मुझे लगता नहीं कि आपको याद करने की जरूरत है। बाली कान की तो होती है, बाली पहने बचपन में देखा होगा, सुना होगा आपने। कुंडल, कुंडल कानी में तो पहनोगे और कहाँ पहनोगे भाई, ये भी लिखने की जरूरत। कर्ण फूल, कर्ण मतलब कान फूल, यानी कर्ण फूल यानी जो कान पे पहना जाने वाला फूल होता है कर्ण फूल। एक ये लिख लेना, तु, तुगियल या तुगल्य, ठीक है, तुगियल या तुगल्य। देखो एक इसको याद रखना, ये है तुगियल या इसी को बोल रहा है तुगल्य। एक इसको ध्यान में रखना है, ठीक है, कि ये हाँ कान में पहने जाने वाला है और UKPSC यहाँ से क्वेश्चन उठाएगा, जितना मैं समझ पा रहा हूँ कि इन जगहों से वो क्वेश्चन उठाता है, ठीक है। इसके अलावा ये दे रहा बस दो ही, अब कान के आपको सिर्फ दो याद रखने हैं, मुरखुली और तुगल। बाकी कर्ण फूल है, बाली है, कुंडल है, ये तो कॉमन सेंस है, ये तो वैसे ही एग्जामिनेशन हॉल पे आप सही कर जाओगे। तीसरा आता है बच्चों नाक के, नाक के जो आभूषण हैं, क्या आपको नथ या नथुली का पता है? कुमाऊं में ज़्यादा फेमस है नथ या नथुली जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये कुमाऊं में हमारे ज़्यादा फेमस है ये वाला आभूषण। आपने देखा होगा जो कुमाऊं का इलाका है वहाँ पर जैसे कोई कार्यक्रम होता है, पूजा वगैरह होती है, विवाह वैवाहिक कार्यक्रम होता है, एक शुभ काम होते हैं, तो महिलाएं पिछौड़े के साथ नाक पे जो पहनती हैं वो देखा होगा आपने, रिंग टाइप की गोल सी, गोल सा रिंग नहीं, एक सर्कल के शेप का होता है, उसको नथ या नथुली बोला जाता है, ठीक है। नाक की नथुली एक गाना भी था पहाड़ी कुमाऊनी, ये सुना होगा आपने, ये याद रखना नक की। दूसरा यहाँ पर है बुलाक, क्या है? बुलाक। बुलाक नाम का जो आभूषण है ये भी कहाँ पर पहना जाता है? अपने आप में नाक। तो ये देखो जो सिर के आभूषण आपको बंदी, ये सब सिर के नाम से ही कॉमन सेंस है। नाक के पता ही चल गया, बुलाक और नथुली, और ये कान के मुरखली और तुग्यल, ठीक है। इसके अलावा आता है बच्चे गले के आभूषण, यानी आप गले में कौन कौन सा आभूषण डालते हैं इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गले के आभूषण में पहला देखिए गले में क्या दे रहा, गुलूबंद या गुलबंद या गलोबंद। अब गुलूबंद गलोबंद ये कोई नाम से नहीं लग रहा क्या गला, यानी गुलूबंद कहे या गुलबंद कहे तो मुझे लगता नहीं कि आपको कोई परेशानी होगी, ये किस जगह पे किस स्थान पे पहना जाता है। दूसरा लॉकेट, लॉकेट कौन नहीं पहनता है बताओ? आप जब छोटे छोटे थे याद है आपकी मम्मी कहा करती थी कि बेटा नज़र लग जाएगी, है कोई गांव में अभी भी आप लोगों ने देखा होगा छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं तो एक गाँव में हमारा हमारा क्या सभी के गांव में आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी, एक स्थानीय मतलब वो मान के चलो, क्या डॉक्टर मान के चलो, इस डॉक्टर भी नहीं कहेंगे, ऐसा कुछ तार्किक डॉक्टर नहीं, यानी अब डॉक्टर का मतलब ये नहीं कि वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे या बहुत वो, वो स्थानीय है, मतलब जो लोकल अपनी जो विद्या से अपने जो ज्ञान से, अब उनका ज्ञान वो जाने और हर किसी के ज्ञान का सम्मान करना चाहिए। वो कुछ मंत्र वगैरह करके लॉकेट वगैरह बना के बच्चों को पहनाते भी हैं, गाँव में अभी भी चलता है, नज़र लग गई, ये हो गया, वो हो गया, तो स्थानीय लेवल पर तो लॉकेट कौन नहीं पहनता बताओ? आप लोग जब मेले में जाया करते थे, याद है बचपन में छोटे छोटे थे, मेले वगैरह से लॉकेट लेके आया करते होंगे, यानी लॉकेट लेके बहुत शौक होगा लॉकेट पहनने का। और अधिकांश तो मेरा भी था बचपन में, आपने वो छोटे सा एक ब्लैक कलर की डोरी आती थी और उस डोरी में भगवान शिव, भगवान गणेश, हनुमान, वो छोटे से मेलों में मिलता था। तो वही लॉकेट, लॉकेट अब अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, तो, तो आपको पता ही है लॉकेट गले में ही होगा। इसके अलावा एक चरियो लिख रहा है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है, इसमें बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज कर जाएंगे, जैसे कई बच्चे को, बच्चों को पता नहीं रहता तो चरियो गले में पहना जाता है, ठीक है। इसके अलावा एक हंसुली कह रहा है, ये भी ध्यान रखना कि जो हंसुली है वो भी कहाँ पहना जाता है, गले में पहना जाता है। इस पॉइंट को भी आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है। साथ ही साथ एक कंठी माला और एक मूंगू की माला कह रहा है। अब देखो कंठी माला, माला है तो सर पे तो आएगा नहीं आपके, सॉरी गले पे ही तो आएगा ना, कंठी माला कहे कुछ कहे तो नाम ही माला लग गया उसके पीछे, तो आपको याद करने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा एक मूंगू की माला आता है, ठीक है। इसके बाद अगला जो ये दे रहा है बच्चों, हाथ के कह रहा है कि हाथ में कौन कौन से हम आभूषण पहनते हैं। देखिए हाथ में क्या दे रहा है, पहला धगुला, इसको बच्चे कंफ्यूज रहेंगे, मुझे पता है कंफ्यूज, तो धगुला याद रखना है कि धगुला आप लोग कहाँ मतलब पहनोगे, हाथ का आभूषण है, हमारा पारंपरिक है, और ukpsc ऐसी ही ज्यादा चीजें पूछता है जो कल्चर से संबंधित हो, ठीक। इसके अलावा पहुंची भी होता है, एक पहुंची देखा होगा आपने, वैवाहिक कार्यक्रम वगैरह जो होते हैं गोल्ड वगैरह के बनाते हैं लोग आजकल, तो शायद उसमें मेरे ख्याल से आधे से गोल्ड पीछे से एक डोरी टाइप की होती है उसमें बांधने वाली, अब तकनीकी भाई बदल चुकी है तो उसको पहुंची बोलते हैं, ठीक है, पहुंची बोलते हैं इसको, पहुंची या पहुंची, तो ये भी कहाँ पहना जाएगा, हाथ में पहुंच पहना जाएगा, ठीक है, पहुंची। इसके अलावा जैसे अंगूठी या गुंठी, मुझे लगता नहीं कि आपको पढ़ने की जरूरत है या लिखने की जरूरत है। चूड़ी हाथी में तो पहनोगे, अब हाथ में कहा कहते भी देखा हाथ में चूड़ी पहन के बैठा है क्या, इस प्रकार के कई लोग डायलॉग वगैरह में मारते हैं। कंगन जरूरत नहीं है। गोखले लिख लो, कई बच्चों को गोखले में कंफ्यूज हो जाता है, गोखले, ठीक है, ये भी कहाँ पहना जाता है, हाथ में पहने जाने वाला आभूषण है। अब मुझे बताइए क्या आपको इन चीज़ों से कॉन्फिडेंस में मतलब थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है या नहीं हो रहा? मेरे पढ़ाने से पहले, मेरे बताने से पहले ही आपके मुंह से आंसर आ जा रहा होगा कि हाँ ये चीज़ हम यहाँ पर पहनते हैं तो हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इसके अलावा आता है बच्चों कमर के आभूषण, जो मुझे व्यक्तिगत तौर पर लगता है इस बार आपका क्वेश्चन आ सकता है, कमर का पूछेगा, ठीक है, जितना मैं समझ पा रहा हूं। और कमर का जो आभूषण है इसने तगड़ी या तिगड़ी दिया है, ठीक है, तो तगड़ी या इसी को तिगड़ी लिखता है ये कि ये कहाँ पर पहचाना जाता है, कमर का एक आभूषण है जो कि तगड़ी या तिगड़ी नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये आप कर लोगे। इसके बाद आता है बच्चों जो मेन है वो है पैरों के आभूषण, यानी पैर में कौन कौन से आभूषण पहने जाते हैं। मुझे उम्मीद है ये आपने लिख लिया होगा। अगर इस साइड का जो स्पेस बच्चा मैं यहाँ अगर इसको लिख दूं तब भी आप समझ जाओगे, ठीक है। पैर के आभूषण देखते हैं क्या क्या है। देखो पैर में पहला लिख रहा है झींवरा, ठीक है, पैर के झींवरा होते हैं, ये पैरों में पहने जाते हैं, ठीक है, ये याद रखना झींवरा, झीवरा, ये आभूषण जो है ये कहाँ पर पहना जाता है? पैर में पहना जाता है। इसके अलावा सेकंड दे रहा है पौटा, क्या दे रहा है? पौटा दे रहा है, ठीक है। पौटा भी कहाँ पर पहना जाने वाला आभूषण है? पैर में। सिर्फ इतना ही याद रखना, बाकी कुछ नहीं याद रखना इसके बारे में। पौटा भी पैर में। इसके अलावा पाजेब दे रहा और बिछुआ दे रहा है, ठीक है। पाजेब क्या दे रहा है? यहाँ लिख देता हूँ, इधर लिख देता हूँ, ठीक है। पाजेब भी कहाँ पहना जाता है? पैरों में। और एक बिछुआ, बिछुआ, बिछुआ मेरे ख्याल से हल्की अंगूठी टाइप, अंगूठी टाइप की होती है जो अपने आप में कहाँ पे पहने जाती है? बिछुआ करना, आमद करना, ये पैर की अंगूठी में पहनी जाती है, ठीक है। तो देखो झींवरा है, पौटा है, पाजेब है, बिछुआ है, ये सब के सब कहाँ पर पहने जाने वाले आभूषण है? पैर में। और इसके बाद ये जो आभूषण वाला है ये सीधे सीधे दे रहा है बच्चों के आभूषण। अब बच्चों के आभूषण आपको पढ़ने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि आपका सिर्फ यही पूछना है इसने तगड़ी नामक वो, वो कहाँ पहना जाता है, या मैच करके पूछ देगा कि ये कमर का सही मिलान है या कौन सा गलत मिलान किया गया है, इतना आपको देखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट आता है यहाँ से वो लिखा है इसने जोहारी हथकान, यानी जोहारी हथकान आभूषण। तो जोहारी हथकान आभूषण में यानी जो जोहार का क्षेत्र है, पुलिया, पैजामा, झड़तार, छाड़े, अमृता, गिनाल, अतरदान, तैयलड़, चनरहार, पचमनी, मोहनमाला, नथ, मुनाड़, मुर्खी, इतने नाम दिए। अब मैं आपको इसको बताता हूँ। देखिए यहाँ से आपको ये नहीं देखना है कि कौन सा जोहार है कौन सा क्या है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि आपको आभूषण पता होने चाहिए कि कौन सा आभूषण कहाँ पर पहना जाता है। इसके अलावा क्या पढ़ना है बताइए, कोई चीज़ है क्या उसके अलावा पढ़ने की? मुझे नहीं लगता कि उसके अलावा आपको कोई पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो वहाँ पे इसने क्या चीज़ दी है वो देखना। अगला जो ये देता है यहाँ से, ये देता है कि पुलिया, पुलिया मतलब पांव की तर्जनी उंगली पर पहने जाने वाला एक चांदी का आभूषण है, तो आप इसको पांव में ही लिखना है, ठीक है। तो जो पुलिया नाम का आभूषण है उसके बारे में नहीं पढ़ना आपको। पुलिया ये भी कहाँ पहना जाता है? पाँव में पहना जाता है, ठीक है। पुलिया नाम का आभूषण कहाँ पहना जाता है? पाँव में। इसके अलावा पैजाम दे रहा है, पैजाम तो आप लोअर को भी कहते होंगे, कई लोग पहाड़ी में सुना होगा आपने। पैजाम पाँव पर पहने का चांदी की पट्टी से बना आभूषण है, ठीक है। ये भी मुझे लगता नहीं कि आपको लिखने की जरूरत है। एक झड़तार छाड़ अमृततार लिख लो, एक झड़तार छाड़ और अमृततार बोलते हैं इसको, ठीक है, अमृत तार। ये है बच्चों चांदी के तार से बना हुआ पांव पर पहनने वाला आभूषण, यानी ये दोनों कहां पर पहने जाते हैं? पैरों पे पहने जाते हैं, यानी पांव पर पहने जाने वाले क्या है ये आभूषण है। इसको भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे। इसके बाद आता है आपका गिनाल। गिनाल मतलब भीतर से खोखला चांदी का गोल आभूषण जिसे प्रायः लड़कियां पहनती है, छोड़ दो। अतरदान, अतरदान कमर पर लटकाए जाने वाला चांदी का एक आभूषण है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अतरदान ये कहाँ पर पहना जाता है बच्चों? कमर में पहना जाता है, ठीक है। इसके अलावा एक ये दे रहे हैं जो मतलब अगला दे रहा है चनर हार, हार है तो गले का ही होगा। पचमनी दे रहा है तो ये स्वर्णाहार है तो हार है तो गले का ही होगा। मोहन पचमनी भी लिख लो, पचमनी ये आभूषण भी कहाँ का है? गले का है। इसके अलावा ये देता नथ। नथ मैं आपको बता चुका हूं, नथ आपको पता है। नेक्स्ट दे रहा है मुनाड़। मुनाड़ मतलब कान में पहनने का स्वर्ण का आभूषण जिसे पुरुष और स्त्रियां पहनती हैं, ठीक है। मुनड़े जो आपने अभी थोड़ी देर पहले सुना, मुनाड़, मुनाड़ नाम का वो पहना जाता है कान में, ठीक है, मुनाड़। इसके बाद आते हैं मुर्की या बुजनी या गाकर, ये स्वर्ण या चांदी का बना हुआ कान पे पहना जाता है, ठीक है। ये मुर्की भी कहाँ पहना जाता है? मुर्की या इसी को बुजनी बोलते हैं, बुजनी, ठीक है। ये भी कहाँ पर पहना जाता है? कान में पहना जाता है। बस इतना ही तो है आपका आभूषण वाला, इससे ज्यादा थोड़ा है तो आपको ये आभूषण वाला। इसके बाद देखना इसमें थोड़ा सा और मैं आपको एक्स्ट्रा चीजें ये देखना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग एक काम करते हैं, एक और चैप्टर इसका क्या कर लेते हैं, निकाल लेते हैं। इसमें एक आप देखना उत्तराखंड में खनिज संपदा वाला दिया है, ये परीक्षावाणी में भी मिलेगा आपके पास और यहाँ भी दिया है। और जो बच्चे ये कहते हैं कि सर विंसर ईयर बुक नहीं है, वो सेम चैप्टर को परीक्षावाणी पे खोल लीजिए, ताकि मैं आपसे फिर कह रहा हूँ ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको अनोखी चीज़ पढ़ाई है। ये सिर्फ आपके लिए मैंने एक आपको बार बार ये कह रहा हूँ कि अगर जो चीज़ें दोनों जगह मिलेंगी आपको वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है, स्पेशली ukpsc के एग्जाम में। क्योंकि खनिज संपदा मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपको ध्यान रखना, ukpsc क्या करता है, भूगोल वाले पोर्शन को ज़्यादा टच करता है। आप चेक करना जब पेपर आएगा, इतिहास बहुत ज़्यादा नहीं होगी, उत्तराखंड का भूगोल या भारत का भूगोल इस प्रकार की चीज़ें या पॉलिटी के पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं उसके, ठीक है। अब देखिए खनिज संसाधनों का जो विवरण ये देता है, ये लिखता है कि लोहा क्या क्या देता है उत्तराखंड में। पहले लोहा, तांबा, गंधक, खड़िया और सेलखड़ी, इसने ये पांच आइटम दिए हैं जो एक साथ दिए हैं, मतलब फिर, फिर हल्का सा इसने थोड़ा सा उसको एक बॉक्स में बनाया है, यानी वो बहुत ज़्यादा आप ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा उस पर चीज़ें नहीं दी हुई हैं, थोड़ा थोड़ा सा इसने एक आइडिया दिया है कि आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। देखिए खनिज लोहे के बिखरे हुए निक्षेप कुमाऊं मंडल में, जैसे वैसे बेसिकली यहाँ लोहा ना बहुत ज़्यादा नहीं पाया जाता उत्तराखंड में, आपने देखा ही होगा कहाँ इतना लोहा आएगा यहाँ बताइए। नॉर्मल सा उसके कुछ निक्षेप वगैरह अगर आप चाहें तो वो देख सकते हैं। यहाँ नैनीताल में जो काला ढूंगी के आसपास का इलाका है, जो रामगढ़ के आसपास का इलाका है, और हल्का फुल्का चमोली के मोहनखाल और पौड़ी व टिहरी गढ़वाल जिलों में भी लोहे के निक्षेप पाए गए, यानी बहुत ज़्यादा फेमस नहीं है उत्तराखंड लोहे के लिए। तो यहाँ पर अगर आपसे कभी ये पूछता है उत्तराखंड में बेसिकली लोहा किस जिले में पाया जाता है, तो अगर पाया जाएगा तो हल्का फुल्का नैनीताल के इलाकों में कुछ निक्षेप पाए जाएंगे उसके, ठीक है, कुछ अवशेष के हिसाब से कहा जाए, वो भी नैनीताल में कहा रामगढ़ और कालाढूंगी के आसपास, कालाढूंगी प्लस रामगढ़ के इलाके में हल्का फुल्का यहाँ पाया जाता है, वरना यहाँ बहुत ज़्यादा लोहा नहीं है। अब ये चमोली में भी एक नाम दे रहा, ठीक है, चमोली में क्या नाम दे रहा है, ये दे रहा बच्चों मोहन खाल, चमोली में मोहन खाल, यानी यहाँ भी पाया जाता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा नहीं पाया जाता होगा यहाँ। इस सिर्फ लोहा आपको ये याद रखना कि अगर पूछेगा नैनीताल ही इसके लिए फेमस है। तांबा, तांबा आपको पता होगा अल्मोड़ा का इलाका फेमस है तांबे के लिए, ठीक है। प्राचीन समय से ही अल्मोड़ा बागेश्वर का इलाका तांबे के लिए जाना जाता है। इसमें ये जो दे रहा, गढ़वाल में दानपुर एवं पोखरी, देहरादून तथा अल्मोड़ा में प्राचीन काल से तांबे का कार्य होता रहा है। टिहरी गढ़वाल की भागीरथी घाटी और गढ़वाल जनपद में धनपुर, डोबरी तथा चमोली, उत्तरकाशी एवं नैनीताल जनपदों में कुछ हिस्सों में तांबा पाया जाता है। यानी तांबा बहुत ज़्यादा आप अगर देखोगे आपको यहाँ देखने को मिलने से रहा, ठीक है। तो आपसे ये भी नहीं पूछेगा कि उत्तराखंड में तांबा कहाँ पाया जाता है, इस प्रकार से कभी नहीं पूछने वाला है। लेकिन तांबे के निक्षेप जो है अल्मोड़ा में आपको थोड़ा ठीक ठाक उसमें मिल जाएंगे, ठीक है, अल्मोड़ा में। बाकी इसके ब्रैकेट में हल्का फुल्का अगर चाहो तो लिख लो कि गढ़वाल में दानपुर पोखरी, देहरादून, अल्मोड़ा, इसके अलावा कुछ नहीं आता है। अगला आता है गंधक। नंदप्रयाग के पूर्व में सुतोल ग्राम के पास स्फटिक शिलाओं में एवं देहरादून के सहस्त्रधारा तथा बद्रीनाथ, तपोवन एवं यमुनोत्री में गंधक के चश्मे हैं, ठीक है, चश्मे हैं। राज्य में चूने का पत्थर की उपलब्धता देहरादून, टिहरी गढ़वाल और चमोली जनपदों में, ठीक है। ये तो देखो गंधक जो पाया जाता है, गंधक लिख दो हल्का फुल्का, ये जो सहस्त्रधारा के आसपास का इलाका है, यानी देहरादून के आसपास का इलाका कह सकते हो, या इसके अलावा जो आप बद्रीनाथ का इलाका है, तपोवन का इलाका है, यमुनोत्री है, इसमें गंधक युक्त वाटर भी पाया जाता है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा नहीं पाया जाता। जैसे एक सहस्त्रधारा है, सहस्त्रधारा, ठीक है, हल्का फुल्का बद्रीनाथ ऑब्लिक तपोवन ऑब्लिक यमुनोत्री, इन्हीं इलाकों में हल्का फुल्का पाया जाता है, बाकी नहीं पाया जाता, ये नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। इसके अलावा हाँ, चूना पत्थर देखना कि दून जाना जाता है, थोड़ा सा चूना पत्थर देहरादून में ठीक ठाक मिलता है। यहाँ तभी तो देखा होगा पानी में कितना ज़्यादा कैल्शियम वो मिलता है आपको, ठीक है। चूना पत्थर देखा, चूना दिख रहा, दिख, दिखता होगा पानी में। तो ये जो चूना पत्थर है, राज्य में चूने पत्थर की उपलब्धता बेसिकली देहरादून में है। जितना करा रहा उतना ही करना। बेसिकली कहाँ पाया जाता है चूना पत्थर? देहरादून में। इसके अलावा ये देता है कि टिहरी गढ़वाल और चमोली जनपदों में है, बहुत ज़्यादा नहीं पाया जाएगा। खड़िया, खड़िया भी देखो आप बागेश्वर में बहुत अच्छी खासी मात्रा में मिलता है, देहरादून जनपद में मिलता है, हल्का फुल्का पिथौरागढ़ में मिलता है, ये नहीं पूछेगा आपसे, ठीक है। और सेल खरी, देहरादून था गढ़वाल जनपद में सेल खरी, ये कुछ नहीं पूछने वाला है। ये अगर क्वेश्चन उठाएगा कहाँ से, खनिज संपदा से, जो मैं आप बताऊंगा वो वाली चीज, वो बॉक्स आप याद रखना, उससे आपका काम बन जाएगा। उतना अगर आप तैयार करके जाओगे तो फिर आपको कोई दिक्कत एग्जामिनेशन हॉल पे नहीं आने वाली, ठीक है। एक लाइम स्टोन देखना बच्चों, लाइम, ये चार्ट याद कर देना, ठीक है, किन जिलों में पाया जाएगा, तो प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग ही मैं इसको रख रहा हूं। लाइम स्टोन पाया जाता है देहरादून, टिहरी एंड पिथौरागढ़ में। देहरादून, टिहरी, पूरा नहीं लिखूंगा, ठीक है, पिथौरागढ़, डीटीपी, यहाँ लाइम स्टोन पाया जाता है। एक होता है डोलामाइट, डोलामाइट भी सेम करना आप, ठीक है, सेम सेम लिखना, डोलामाइट। अगर कभी क्वेश्चन आता है डोलामाइट कहाँ पाया जाता है, ये सेम कर देना, देहरादून, टिहरी और पिथौरागढ़, ठीक है। इन जिलों में क्या पाया जाता है, डोलामाइट। इसके अलावा आता है बच्चों एक मैग्नेसाइट। मैग्नेसाइट की फैक्ट्रियां हैं अभी भी कहीं बची खुची। मैग्नेसाइट एक पिथौरागढ़ में भी हुआ करती है, हुआ करती थी। चंडाक के आसपास जो बच्चे जाते होंगे घूमने के लिए, पिक्चर वगैरह लेने, फोटो वगैरह क्लिक करने जाते हैं, अभी भी उस जो पुरानी अपने आप में उसके अवशेष बचे हैं। चमोली, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में मैग्नेसाइट के भंडार पाए जाते हैं, ठीक है। चमोली, बागेश्वर एंड पिथौरागढ़ में मैग्नेसाइट के थोड़े बहुत क्या मिले थे, भंडार मिले थे। इसके अलावा सोप स्टोन जो मिलता है वो भी इसी इलाके में मिलता है, ठीक है। लिखो सोप स्टोन सेम है, सोप स्टोन भी कहाँ पाया जाता है, चमोली, अल्मोड़ा, बागेश्वर, पिथौरागढ़। चमोली, अल्मोड़ा, बागेश्वर, पिथौरागढ़, मतलब ये चीजें देहरादून में नहीं है, कहने का मतलब है, या गढ़वाल के जिलों में नहीं है, ये बेसिकली कुमाऊं के रीजन में है। यानी कभी-कभी गैस भी करना होगा एग्जामिनेशन हॉल पे, आप ऐसे भी कर सकते हैं यार, मैग्नेसाइट तो सर ने कुमाऊं साइड में बताया था, सोप स्टोन आप सर ने कुमाऊं साइड बताया था, जबकि ये वाले देखो आप लाइम स्टोन सर ने बेसिकली गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में बताए थे, गढ़वाल के डिस्ट्रिक्ट में, डोलामाइट बेसिकली गढ़वाल के जिलों में बताया था, ठीक है। इस, इसके अलावा आता है एक फास्फोराइट, वो पाया जाता है देहरादून में ठीक ठाक अमाउंट में, ठीक है। लिखो फास्फोराइट, क्या लिखोगे, फास्फोराइट। फास्फोराइट ये कहाँ पाया जाता है, देहरादून प्लस टिहरी में, ठीक है। फास्फोराइट लिखो देहरादून टिहरी में। अगला लिखना आपको बेस मेटल्स, ये लिखने की जरूरत नहीं है। अगला लिखो सिलिका सैंड, ये इंपॉर्टेंट है, उत्तरकाशी और देहरादून, सिलिका सैंड, ठीक है, सिलिका सैंड, सिलिका सैंड जो है देहरादून प्लस उत्तरकाशी, इन दो जिलों में क्या होता है, सिलिका सैंड पाया जाता है। ये आपको ऐसे ही याद रखना है, डी यू नाम से लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट बेराइट्स के जो भंडार पाए जाते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना देहरादून। बेराइट्स के जो भंडार पाए जाते हैं, बेराइट्स के भंडार पाए जाते हैं कहाँ, देहरादून में, ठीक है। इस पॉइंट को आप लोग क्या करोगे, याद रखोगे। इसके अलावा ग्रेफाइट जो पाया जाता है अल्मोड़ा, नैनीताल और पौड़ी गढ़वाल में। तो अल्मोड़ा ग्रेफाइट के लिए उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी क्या आपका पूछ देते हैं, ग्रेफाइट अल्मोड़ा, नैनीताल और कौन सा तीसरा क्या बताया था मैंने, अल्मोड़ा, नैनीताल और पौड़ी गढ़वाल। ये पिथौरागढ़ मत करना है, ठीक है, पीजी लिख दिया मैंने, पौड़ी गढ़वाल आप लोग समझ जाओगे। इसके साथ ही जो आता है आपका स्लेट्स पाया जाता है, वो भी उत्तरकाशी में पाया जाता है। बस लास्ट इसके बाद एक और है, ठीक है, स्लेट्स, ये पाया जाएगा कहाँ, उत्तरकाशी में। और अंतिम जो है आपका वो है मार्बल्स, ये इंपॉर्टेंट है देहरादून व नैनीताल में, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्बल्स देहरादून में ही पाए जाते हैं यहाँ पे ज्यादा, मार्बल्स कहाँ है बेसिकली देहरादून और नैनीताल में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको इसी तरीके से इतना अगर तैयार करके जाओगे तो ये आपको ये दिख जाएगा वहाँ पेपर में, ये आपको यहाँ पे एक मैंने देहरादून ये लिखा था बेराइट से, ये इसके भंडार कहीं ना कहीं आपको दिख जाएंगे। इसके अलावा कुछ नहीं पूछने वाला है। बाकी खनिज संपदा की वर्तमान स्थिति, भूतत्व एवं खनिज योजनाएं, शब्द परिचय, ये सब चीज़ें आपको नहीं पढ़ने पढ़ने हैं, मतलब आपके लिए लायक नहीं है। आपको मैं जितना बता रहा हूँ आप इसको इतना ही अगर करके जाएंगे तो आपका अच्छा खासा जो है एक नंबर बनने के यहाँ से पूरी की पूरी क्या रहेगी संभावनाएं रहेंगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये जो चीज़ें हैं ये आपके समझ आई होंगी। हमने आज भी दो टॉपिक ये विंसर_ईयर_बुक के निकाल दिए हैं। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.